Hello food and health lovers, आज हम बनाएंगे आम पन्ना। इसके ढेरों बेनिफिट्स हैं, लेकिन इसमें से कुछ बेनिफिट्स मैं आपके साथ शेयर करूंगी, जिसमें ये बॉडी को रिहाइड्रेट करता है और इसके अंदर जो न्यूट्रिएंट्स पाए जाते हैं वो बहुत अधिक मात्रा में पाए जाते हैं। इम्यून सिस्टम बूस्ट करता है और डाइजेस्टिव सिस्टम के डिसऑर्डर को ख़त्म करता है, डिप्रेशन से लड़ता है और साथ के साथ हमारी आइज़ को प्रोटेक्ट करता है। तो ये इतनी हेल्दी ड्रिंक बनाते कैसे हैं, तो इसका प्रोसेस मैं आज आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। इसके लिए मैंने दो कच्चे आम लिए हैं। आप कैसी भी शेप के आम ले सकते हो, क्योंकि कच्चे आम में अलग-अलग शेप के आम आते हैं। तो ये मैंने दो आम लिए और इसका जो पीछे का ये जो नाकू होता है, जिससे ये, अ, पेड़ के ऊपर लटका होता है, आपको उसको कट कर देना है, क्योंकि उसके अंदर थोड़ा कड़वापन होता है। और इसके ऊपर जो छिलका है उसको उतार देंगे। वैसे तो आम पन्ना कई कई टाइप से अलग-अलग तरीके से बनाए जाते हैं, लेकिन मैं आज सबसे इजी तरीके से आपके साथ ये शेयर करूंगी। दोनों आम के जो छिलके हैं वो हमने उतार लिए हैं। अब इस उतारने के बाद हमें क्या करना है कि हमें इस आम का जो गुद्दा है उसके पीसेस कर लेने हैं। दोनों आम के गुद्दे जो है वो मैंने निकाल लिए हैं चाकू की हेल्प से। अब इसको आप सारे के सारे किसी भी बर्तन में, पतीला भी आप ले सकते हो, मैंने कढ़ाई ली है, इसके अंदर डाल के और एक गिलास पानी आपको इसके अंदर डाल देना है और एक चम्मच ये kala namak मैंने डाला है। और इसके बाद हम डालेंगे इसके अंदर ज़ीरा पाउडर, भुना हुआ ज़ीरा पाउडर एक चम्मच, और ये मैंने सौंफ डाल दिया एक चम्मच, और ये kaali mirch एक चम्मच, और उसके बाद ये मैंने sugar डाला है आधा चम्मच। आप इसकी जगह मिश्री भी यूज़ कर सकते हो। और इसको मिक्स करने के बाद आप इसको ढक के रख देंगे। कितनी देर आपको पकाना है, दस मिनट आपको पकाना है। दस मिनट के बाद आप देखेंगे कि आपका जो गुद्दा है, जो आपकी आम का जो पीसेस आपने निकाले थे कच्चे आम के, वो बिल्कुल सॉफ्ट हो चुके हैं। आप इसको चाहे कट करके भी देखेंगे तो ये आसानी से बहुत ही इजीली कट हो जाएगा। और ये हमारा जो है रेडी हो चुका है मिक्सचर। अब इसके बाद इसका आम पन्ना कि हम इसको हफ्ते दस दिन के लिए स्टोर कर लें, ये कैसे बनेगा। अब मैंने ये कढ़ाई में से निकाल के एक बाउल में ट्रांसफ़र कर दिया है, क्योंकि हमें इसको थोड़ी देर ठंडा करना पड़ेगा, तभी हम इसका आम पन्ना जो है उसको स्टोर करने के लिए जो मिक्सचर हमें बनाना है वो बना पाएंगे। अब ये मैंने ठंडा होने के बाद आप देखिए ठंडा हो चुका है। अब इसके बाद हमें क्या करना है, इसके पूरे के पूरे जो आपने बनाया है उसको एक मिक्सर जार में डाल लेंगे और ब्लेंड कर लेंगे। आप देखेंगे कि ये जो इसके अंदर जो भी आपने मसाले डाले हैं बहुत ही अच्छे तरीके से इसके अंदर पेस्ट के अंदर मिक्स हो जाएंगे। ये देखो, आपको इस कंसिस्टेंसी का ये पेस्ट बनाना है और इसको आप या तो ग्लास के जार में भर के रख सकते हैं या स्टील के बॉक्स में। और बनाना कैसे है वो प्रोसेस आप देख ही रहे हैं। दो से तीन चम्मच आप इसके अंदर डालेंगे और पानी डाल के और उसके अंदर पुदीना डाल देंगे, बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। आप इसके अंदर अगर sugar आपको कम लगती है तो sugar एक्स्ट्रा भी ऐड कर सकते हैं।
और इसको 10 से 15 दिन तक आप फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हैं। बहुत ही यम्मी और हेल्दी Drink है गर्मियों के लिए, ये लू लगने से बचाता है। तो अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करना और शेयर भी करना।